कि नवस्कार मैं उकाव्य कौशिक और आप देख रहे हैं बिहार इंसोर्स देश में फिर से एक बार कोरोना के मामले ड़राने लगे हैं वहीं अगर बिहार की बात करें तो यहां भी कोरोना अपना पाओ पसाड़ने लगा है कल तक कोरोना मडीजों की जो संख्या थी वह पा बहुत धर्म गुरु दलाई लामा गया के दोरे पे हैं जिनका गया में प्रवचन होने वाला है जिसको सुनने के लिए देश और विदेश से उनके श्रधालू आ रहे हैं आपको बता दे कि इनी श्रधालू का गया एरपोर्ट पे कोरोना जांच किया गया जिनमें ये कोर यटको की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव मिली है ये सब इंग्लैंड बैंककॉक और मैनमार के रहने वाले हैं गया में दलाई लामा का अब कारे करम है वहीं पटना के साथ साथ दर्भंगा में भी पॉजिटिव केस मिला है हलाकि इससे कोई केस बिहार सरकार की ओर से जारी होने वाली रिपोर्ट में सामिल किया जा सकता है एंस पटना में दुलिनिया बजार का एक व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाया गया रवीवार की देर रात रिपोर्ट आई बीते सोमवार को उस व्यक्ति की कोरोना पॉजिटिव होने की जानकारी मिली उसका सैंपल दुल 24 दिसंबर को फ्लाइट से आये थे प्रियाटक सोमवार की साम स्वास्त विभाग की ओर से जारी रिपोर्ट में सिर्फ दो ही पॉजिटिव केस थे एक गया और एक दर्भंगा में मरीज मिला है गया में जो ग्यारा प्रियाटक पॉजिटिव मिले हैं इनमें से चार की रिप डॉक्टर रंजन कुमार सिंग ने बताया कि ग्यारा लोगों में एक परियाटक इंग्लैंड का है इसके अलावां दस परियाटक में बैंककॉक और मैनमार के लोग सामिल है सभी को जो जहां है वहीं आइसोलेट किया गया है सभी विदेशी परियाटक 29 से 31 दिसंबर तक से फिलुक के लिए आइसोलेट किया गया है और थे इसके सांथ आपको बता दे कि के जो मामले हैं वो बिहार में बढ़ते जा रहे हैं जिसको लेकर बिहार सरकार भी अब एक्सेन में आ रही है और अलर्ट जाड़ी कर रही है ताकि कोरोना पर काबू पाया जा सके तो फिलाल के लिए खबर में इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद